ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर कितना प्यारा सा हमारा प्लाजो बन के तैयार हो गया है और इस जगह से भी देख सकते हैं आप, सेंटीमीटर फैब्रिक लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने अपने सारे फैब्रिक को ऐसे डबल करके रख लिया है। यहाँ पर 40 इंच के करीब हमारी लेंथ हो गई है। इस साइड से हमने जुड़ा हुआ ही हिस्सा अपना रखा है, क्योंकि हमारा जो सब फैब्रिक बचेगा वो इसमें ही बच जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, इसका अर्ज़ काफ़ी ज़्यादा है, 57 इंच इसका अर्ज़ है। ये देखिए, अगर आप इसको सवा गज़ के अर्ज़ में बना रही हैं तो आपको 3 मीटर फैब्रिक लेना है। ये डबल अर्ज़ का कपड़ा है हमारा 57 इंच चौड़ाई का। अब जिस साइड से हमारा खुला हुआ हिस्सा है, ये देखिए इस साइड से जो हमारा खुला हुआ हिस्सा है उसी साइड से हमें इसको ऊपर की साइड रखना है। ऐसे उठाते हुए हम इसको ट्रायंगल शेप में फोल्ड कर लेते हैं। यहाँ से हमने खुले हुए हिस्से को मोड़कर ऊपर की साइड रख लिया है। इस साइड से नीचे की साइड से हमारा एक साइड से जुड़ा हुआ हिस्सा है और एक साइड से खुला हुआ हिस्सा है। एक्स्ट्रा फैब्रिक फ्रेंड्स हमारा इसी में ही बच जाएगा, इसलिए हमने इसको अलग से नहीं कटिंग किया हुआ है। ऊपर की लेंथ हमें यहाँ से 11 इंच रखनी है, बिल्कुल बराबर सब जगह से हमें इसको 11 इंच ही रखना है। अब हम इन निशानों को बराबर कर देते हैं, मिला देते हैं। ये निशान यहाँ पर हमने लगा दिया है। अब हम इसकी लेंथ माप लेते हैं, नीचे से 28 इंच है, तो सब जगह से हमें इसको 28 इंच ही रखना है। इस तरीके से हम कटिंग करते हैं तो किसी भी जगह से हमारा प्लाजो वगैरह किसी भी चीज़ को हम अम्ब्रेला बना रहे हों तो वो हमारी लटकती नहीं है। बिल्कुल बराबर हमें सब जगह से 28 इंच इसको रख लेना है। अब इन निशानों को हम मिला लेते हैं। ऐसे करते हुए हमें सभी निशानों को अपने मिला लेना है। यहाँ से भी हमने निशान लगा लिया है। अब ये देखिए हमें इसका आसन कटिंग करना है। टोटल लेंथ आसन की हमें इसकी 8 इंच रखनी है। 8 इंच पर हमने निशान लगा लिया है। 2 इंच हम अंदर की साइड को इस पर निशान लगाते हैं। अब इसको हम ऊपर की साइड से ऐसे तिरछा कर देते हैं। इसका आसन फ्रेंड्स ऐसे ही बनता है, तभी इसकी फिटिंग अच्छी आती है। ऊपर से इसको ज़्यादा नहीं लेना है, किनारे से मिलाकर निशान को तिरछा करते हुए लगाना है। ये देखिए यहाँ पर सभी निशान हमारे लग चुके हैं। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। ये घेरा नीचे की साइड से हमने कटिंग कर लिया है। अब आसन भी हमें इसका कट कर लेना है।
ऊपर का हिस्सा भी हम इसका कट कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये हमारा कट गया है। अब हमें यहाँ से अंदर की साइड को थ्री इंच पर निशान लगा लेना है और इस निशान को ऊपर तक तिरछा करते हुए हमें मिला देना है। इससे फ्रेंड्स यहाँ की लेंथ ज़्यादा हो जाती है और ये प्लाजो हमारा ऊपर की साइड को खींचता नहीं है, इसीलिए हम यहाँ से थोड़ा सा हिस्सा इसका कट कर देते हैं। अब इसकी शेप बहुत ज़्यादा अच्छी पहनकर आएगी बेबी के। ये देखिए दोनों पीस हमारे यहाँ पर कट चुके हैं। अब हम आपको इसका बचा हुआ फैब्रिक दिखाते हैं। ये देखिए इसमें सब फैब्रिक उसका जो कटिंग का एक्स्ट्रा फैब्रिक बचा है वो भी इसमें ही आ गया है।
है। अब यहाँ पर ये हम प्लाजो को दोनों आसन को एक साथ मिला लेते हैं और इस पर यहाँ पर सिलाई लगा देते हैं। फ्रेंड्स, प्लाजो के आसन पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए, जिससे ये पहनने के बाद बच्चों के जल्दी से उधड़ते नहीं हैं। एक सिलाई हमने लगा दी है, एक सिलाई हम इस पर यहाँ पर और लगा देते हैं। ये देखिए आसन पर यहाँ पर हमारी सिलाई लग गई है। अब इस साइड के आसन पर भी हमें ऐसे ही सिलाई लगाकर इसको तैयार कर देना है। दोनों आसन पर हमने सिलाई लगा दी है। अब हम अपनी मोहरी को मिला लेते हैं और इस पर साइड की सिलाई लगा देते हैं। यहाँ पर भी हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए। फ्रेंड्स, इसी तरह के काफ़ी प्यारे प्यारे से बेबी के Frock design और ड्रेसेस डिज़ाइन की वीडियो हमने अपने चैनल पर अपलोड की हुई है। आप चैनल पर से काफ़ी डिज़ाइन देख सकते हैं जिसमें हमने कटिंग और stitching भी बताई हुई है। ये देखिए यहाँ पर साइड में हमने इसकी सिलाई लगा ली है। एक सिलाई हम इस पर और लगा लेते हैं। अब हम इसका नीचे का घेरा फोल्ड कर लेते हैं। आसन और साइड की सिलाई हमने लगा दी है। फ्रेंड्स, इसमें भी यहाँ पर चौड़ाई में थोड़ा सा कम घेरा मोड़ना है, क्योंकि ये भी हमारा पूरा घेरा नीचे की मोहरी गोलाई वाली हो रही है, तो इसमें भी हमें बारीक सिलाई से घेरा मोड़ना है। ज़्यादा चौड़ाई में घेरे को हमें नहीं मोड़ना है। चारों तरफ से हमें ऐसे ही घेरा फोल्ड कर लेना है। अब हम इस पर किनारे की एक सिलाई लगा देते हैं, जिससे घेरा हमारा बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाता है। आप देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग के साथ हमारा घेरा मुड़ रहा है। दोनों मोहरी हमें ऐसे ही फोल्ड कर लेनी है। अब हम इसकी ऊपर की चौड़ाई माप लेते हैं। फ्रेंड्स, इसकी चौड़ाई की ऊपर की चौड़ाई यहाँ से 18 इंच है।
इस जगह से देखिए ये हमारी चौड़ाई 18 इंच है, लेकिन हमें इसकी बेल्ट 17 इंच लेनी है, यानी कि डबल करके हमें इसको 34 इंच लेनी है।
क्योंकि बेल्ट को हम थोड़ा सा खींच कर लगाते हैं, इसलिए हम बेल्ट को थोड़ा सा कम यहाँ पर लेते हैं। चौड़ाई इसकी थ्री इंच है और लेंथ में ये थर्टी फोर इंच है। अब हल्का हल्का सा खींचते हुए हमें इसको लगाना है, क्योंकि नीचे के हिस्से की हमारी गोलाई है तो गोलाई वाला हिस्सा खींचकर ज़्यादा हो जाता है इसको, इसलिए हम उसको ढीला छोड़कर लगाते हैं। ये हमने यहाँ पर बेल्ट अपनी लगा दी है। ये हमने प्लाजो के रॉन्ग साइड से बेल्ट लगाई है और राइट साइड पर हमें इसको पलटनी है। यहाँ से दोनों बेल्ट के पीस को हमने जोड़ दिया है। अब हम इसको सीधा कर लेते हैं और बेल्ट को ऊपर की साइड को करते हुए सभी फैब्रिक इसके नीचे की साइड को हमें कर लेना है और इसके ऊपर हमें यहाँ पर एक सिलाई लगा देनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा नेफा कितना प्यारा सा मुड़कर तैयार हो रहा है। हमें इसको सब जगह से फोल्ड कर देना है और सिलाई लगा देनी है। एक जगह से टू इंच के करीब हमें इसको छोड़ देना है, जिस जगह से हमें इसमें लास्टिक डालनी है। यहाँ से टू इंच के करीब हम इसको खुला छोड़ देते हैं। ये देखिए नेफा हमारा कितना प्यारा सा शेप के साथ बनकर लग गया है। ये हमने 19 इंच की लास्टिक ली है। फ्रेंड्स, लास्टिक भी आप अपनी बेबी की चौड़ाई के हिसाब से ले सकते हैं। ये मीडियम बेबी के लिए है। लास्टिक को आप थोड़ा सा कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं। अब हम लास्टिक को पिन में पिरो लेते हैं और अंदर की तरफ इसको डाल देते हैं और दूसरी साइड को इसको निकाल लेते हैं। पीछे से लास्टिक को हम खींचते रहते हैं। पिन को हम निकाल देते हैं। अब दोनों पीस को हम सीधा कर लेते हैं यहाँ से लास्टिक के और एक दूसरे के ऊपर रख लेते हैं। इस पे दो से तीन सिलाई हम लगा देते हैं जिससे ये अंदर जाकर खुले नहीं नेफे के। अब हम इसको खींचकर बराबर कर लेते हैं और अपने खुले हुए हिस्से पर यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं।
यहाँ पर ये देखिए हमने यहाँ पर इस पर सिलाई लगा ली है। अब हम इस पर यहाँ पर बीच में भी सिलाई को लगा लेते हैं। फ्रेंड्स, ये लास्टिक पर सिलाई लगाना ज़्यादा ज़रूरी है। इस इलास्टिक बेबी के पहनने के बाद मुड़ती नहीं है और बेबी को परेशानी नहीं होती है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर कितना प्यारा सा हमारा प्लाजो बन के तैयार हो गया है और इस जगह से भी देख सकते हैं आप इसकी कितनी प्यारी सी शेप आई है और ये इसके साथ हमने टॉप बनाया हुआ है। बहुत ही प्यारी सी ये Dress हमारी बनकर तैयार हो गई है। फुल Dress आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए नए डिज़ाइन के साथ।